Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं जो भी हमारा KVS TGT science का सिलेबस है उसको। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी हम बायो पोर्शन का जो भी वहाँ पे मेंशन किया गया हमारे सिलेबस में उसको कवर कर रहे हैं। तो अभी तक हम अपने पिछले वीडियो में तीन से चार टॉपिक कवर कर चुके हैं और आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम जो है मेरा वहाँ पे सक्सेस एक्टिव माइंड इस नाम से सर्च कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम जो है हमारा जब बायो वाला पोर्शन समाप्त हो जाएगा जो भी हमारे नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी में है, उसके बाद हम यहाँ पे केमिस्ट्री करेंगे, उसके बाद हम फिजिक्स वाला पोर्शन करेंगे, उसके बाद फिर से नाइन टेंथ का सिक्स सेवन एट का एनसीईआरटी सारा ख़त्म करके उसके बाद हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता है, अगर आप मेरा वीडियो देखते हैं तो मैं लास्ट में आपको जितना भी टॉपिक करवाती हूँ उससे रिलेटेड कम से कम ट्वेंटी क्वेश्चन, ट्वेंटी फाइव या थर्टी क्वेश्चन करवाती हूँ। तो आज के इस वीडियो में भी हम यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो हम आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ये बहुत ही ईजी टॉपिक है, मतलब इतना भी ईजी नहीं है पर फिर भी मतलब थोड़ा ईजी ही है। तो देखिए यहाँ पे हम फ्रेंड्स आज थर्टी क्वेश्चन करेंगे इससे भी रिलेटेड। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम जो हमारा ये थ्योरी वाला पार्ट है इसको हम देख लेते हैं एनसीईआरटी से डायरेक्टली। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो है हमारा प्राकृतिक संपदा। आप देखेंगे ये हमारे सिलेबस में मेंशन नहीं है। हमारे सिलेबस में एक है आवर इन्वायरमेंट, तो वहाँ पे आवर इन्वायरमेंट में हमको मतलब कुछ और ही पढ़ना है। वहाँ पे हमको ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी के पीछे जो भी चैप्टर दिए गए हैं दो से तीन चैप्टर, वहाँ पे हमको उसको पढ़ना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर हमारे एनसीईआरटी में है तो इसको हमको पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए देखिए, प्राकृतिक संपदा ये भी हमारे इन्वायरमेंट से ही रिलेटेड है फ्रेंड्स। तो चलिए देखिए, अब यहाँ पे संपदा मीन्स क्या होता है, रिसोर्सेज। रिसोर्स क्या है फ्रेंड्स, जिस भी चीज़ का हम उपयोग करते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना धन संपत्ति, उसी तरह से हमारा संपदा भी होता है, यानी जिसका हम यूज करते हैं। अब यहाँ पे है प्राकृतिक संपदा, यानी जो भी प्रकृति की चीज़ें हैं जब हम उसका यूज करते हैं तो वो होती है हमारी प्राकृतिक संपदा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन विद्यमान है। जीवन बहुत सारे कारकों पर डिपेंड करता है, जैसे वहाँ का मतलब परिवेश जो है, वहाँ का ताप कैसा है, वहाँ पे जल कैसा है, भोजन की आवश्यकता भी होती है वहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स, आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सूर्य से ऊर्जा तथा पृथ्वी पर उपलब्ध संपदा की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो संपदा है इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है। तो फ्रेंड्स देखिए, हम अपने इन्वायरमेंट से क्या-क्या लेते हैं। यहाँ पे हमारा होता है स्थल होता है, जल होता है, वायु होता है, और भी मतलब टेम्परेचर होता है, ये सब हम यहाँ पे जो है हमारा सब कुछ संपदा में आता है। तो देखिए जल है, स्थल है, वायु है, जो कि हमारे एनसीईआरटी में मेंशन है, ये है। तो देखिए फ्रेंड्स, पृथ्वी की जो सबसे बाहरी परत होती है उसको हम क्या बोलते हैं, स्थल मंडल।
और पृथ्वी के पचहत्तर परसेंट भाग पर क्या है? जल है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछा जाएगा कि मतलब इतना इजी क्वेश्चन नहीं आएगा कितने प्रतिशत भाग पे जल है, कितना ऑक्सीजन है, कितना नाइट्रोजन है, ये सब बहुत रेयर चांसेस होते हैं पूछने के। आप अभी क्वेश्चन देखेंगे तो आपको बहुत हाई, मतलब इतना हाई लेवल नहीं, सारा एनसीईआरटी का ही रहेगा, लेकिन क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं जो कि हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी यहाँ पे एनवीएस का भी क्वेश्चन जो इस बार पूछा गया था, तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमसे क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आप जो है पूरा वीडियो अच्छे से देखिए, उसके बाद क्वेश्चन वाला पोर्शन देखना ना भूलिएगा। आप थ्योरी पार्ट स्किप कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन जरूर देखना। लेकिन फ्रेंड्स, क्वेश्चन हम तभी कर सकते हैं जब हमारा थ्योरी पार्ट जो है वो क्लियर हो। तो देखिए, पृथ्वी के पचहत्तर परसेंट भाग पर जल है। यह जल, यह भूमिगत जल के रूप में भी पाया जा सकता है। और फ्रेंड्स, इसको हम क्या बोलते हैं? जलमंडल। यानी जहाँ पे हमारा जल पाया जाता है उसको हम क्या क्या बोलते हैं? जलमंडल। जैसे कि हमारा नदी हो गया, तालाब हो गया, झील हो गया, समुद्र हो गया, ये सब हमारा क्या है? जलमंडल। और स्थल मंडल में क्या क्या आते हैं? पहाड़, पर्वत, मरुस्थल, घास के मैदान, ये सब होते हैं हमारे स्थल मंडल। और देखिए फ्रेंड्स, वायु जो पूरी पृथ्वी को कंबल के समान ढके रहती है उसको हम क्या बोलते हैं? वायुमंडल। तो देखिए फ्रेंड्स, वायुमंडल, स्थल मंडल और जलमंडल ये एक दूसरे से मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? जीवमंडल। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इमेजिन करिए यहाँ पे मतलब स्थल मंडल हो ही ना, केवल वायुमंडल हो, तो क्या जीवन संभव है? कतई नहीं संभव है। अगर सोचिए चारों तरफ पानी ही पानी है, वहाँ पे कोई लैंड एरिया नहीं है, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है, तो क्या वहाँ पर जीवन संभव है? फिर भी जीवन संभव नहीं है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा एक जीवन के लिए ज़रूरी होता है वहाँ पे हमारा वायुमंडल, स्थल मंडल, जलमंडल, इन सब की ज़रूरत होती है। तो आप इस तरह से बोल सकते हैं कि अगर हम ऐसे अगर बनाएं इस तरह से, तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा कॉमन वाला पार्ट है जहाँ पे तीनों मिल रहे हैं, इसको हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोलते हैं जैवमंडल। जैवमंडल ये हमारा हो गया वायुमंडल, ये हो गया जलमंडल, ये नीचे वाला क्या हो गया? स्थल मंडल। तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, फिर है हमारा जो हमारा ये जैवमंडल होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे दो प्रकार के घटक होते हैं, यानी इसके कंपोनेंट होते हैं। एक तो होता है जैविक, एक होता है अजैविक, जिसको हम निर्जीव बोलते हैं। जैविक घटक में क्या क्या आते हैं? जो कि सजीव होते हैं हमारे जितने भी, उसको हम क्या बोलते हैं? सजीव या फिर जैविक घटक। और जो भी निर्जीव घटक होते हैं, जैसे हमारा वायु हो गया, जल हो गया, मृदा हो गया, ये सब क्या होते हैं फ्रेंड्स? निर्जीव घटक यानी अजैविक घटक। तो अब देखिए यहाँ पे अजैविक घटक जो भी होते हैं हमारी पृथ्वी पे, उनके बारे में अभी हम डिटेल से चर्चा करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे देखिए कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? यह सॉरी फ्रेंड्स, नीचे भी कुछ है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला हमारा जो हमको यहाँ पे डिस्कस करना है वो है जीवन की श्वास यानी वायु। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो हमारे जो हमारे जैवमंडल का अजैविक घटक है जिसमें आता है हमारा वायु, सबसे पहले हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब देखिए हमारा जो वायु होता है वहाँ पे केवल ऑक्सीजन ही नहीं होती है, उसमें फ्रेंड्स नाइट्रोजन भी होता है, ऑक्सीजन भी होती है और यहाँ पे फ्रेंड्स कार्बन डाइऑक्साइड तथा जलवाष्प का मिश्रण भी होता है। तो हमारा जो वायु होता है उसमें नाइट्रोजन भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, जलवाष्प का मिश्रण है ये सब। मतलब वायु में ओनली ऑक्सीजन नहीं आता, ये आप ध्यान रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, पृथ्वी पर जीवन वायु के घटकों का परिणाम है, यानी अगर पृथ्वी पर वायु होता ही नहीं तो जीवन संभव था? कतई नहीं संभव था। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये फैक्ट दिया है, शुक्र तथा मंगल जैसे ग्रहों जहाँ कोई जीवन नहीं है, वायुमंडल का मुख्य घटक वहां पर क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है। यानी जहां पर जीवन नहीं है वहां का मुख्य घटक, और यहाँ पे मतलब मेंशन है शुक्र और मंगल ग्रह हैं ऐसे जहाँ पे कोई भी वायुमंडल नहीं है, तो वहाँ में मतलब वहाँ पर कोई भी जीवन नहीं है, तो वहाँ का मुख्य घटक क्या है फ्रेंड्स? कार्बन डाइऑक्साइड। और देखिए वहाँ पे जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है? पंचानबे से सत्तानबे प्रतिशत तक वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड है। तो ये आप ऐसे ही मतलब याद रखना एज अ फैक्ट। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा जितने भी हमारे यूकैरियोटिक कोशिका होती हैं, प्रोकैरियोटिक होती हैं, जिसको मैंने आपको सेल वाले चैप्टर में अच्छे से समझा दिया है। तो देखिए उनकी जो मतलब कोशिकाएं होती हैं उनको ग्लूकोज के अणुओं को तोड़ने के लिए और उनसे ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स आप ये समझ सकते हैं, यहाँ पे ये हम पढ़ रहे हैं कि ऑक्सीजन की ज़रूरतें कहाँ कहाँ पे होती हैं। तो ग्लूकोज के अणुओं को तोड़ने के लिए, उससे ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और फ्रेंड्स कहाँ पे ज़रूरत होती है ऑक्सीजन की? दहन की क्रिया। दहन क्या है? मतलब जैसे कुछ जलाने के लिए, तो जलाने के लिए भी हमको ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, तो आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन लिखी है कि मनुष्य के वे क्रियाकलाप ही नहीं जो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ईंधन को जलाते हैं, बल्कि जंगलों में लगी आग भी आती है। यानी दहन की क्रिया में हम उसी को नहीं इंक्लूड करते हैं, जैसे हम कोई चीज़ जलाते हैं, हम मानव हैं, हम कुछ जलाते हैं तो उसको तो ठीक है, उसको तो दहन बोलेंगे ही, लेकिन फ्रेंड्स अगर जंगल में बाई चांस आग लग गई तो उसको भी हम दहन बोलते हैं। तो दोनों के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके अतिरिक्त हमारे वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसकी मात्रा कितनी है? एक प्रतिशत है, जबकि शुक्र जो है और मंगल ग्रह जो है उसमें कितनी है? पंचानबे से सत्तानबे प्रतिशत है। तो आप ये याद रखना। और हमारे वायुमंडल में कितनी है? ओनली वन परसेंट। यहाँ पे हम zero point zero zero three भी बोल देते हैं कभी कभी, कहीं कहीं पे ये लिखा होता है, लेकिन एनसीईआरटी में कितना है? वन प्रतिशत, तो हम यही याद रखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, कार्बन डाइऑक्साइड दो विधियों से स्थिर होती है। स्थिर होती है क्या मतलब? मतलब उसका जो भी लेवल है वो मेंटेन रहता है। तो एक तो हमारे हरे पौधे जो होते हैं वो सूर्य की किरणों की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देते हैं, यानी इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का यूज हो जाता है। और दूसरा क्या होता है, बहुत से हमारे समुद्री जंतु होते हैं जो कि सम मतलब जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। फ्रेंड्स, अपना वो कवच बनाते हैं, यानी ऊपर का जो उनका सेल्स होता है उसको बनाने के लिए वो सी ओ टू का यूज करते हैं। और कैसी सी ओ टू? जो कि जल में घुली हुई हो, मतलब उसके कार्बोनेट से, सी ओ टू डायरेक्टली नहीं, उसका कार्बोनेट होता है। तो आप ये याद रखना। देखिए फ्रेंड्स, पढ़ने में ये बहुत ही ईजी या मतलब एक फैक्ट की तरह लग रहा होगा, लेकिन अभी आप क्वेश्चन देखना कितने अच्छे क्वेश्चन हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले एक पॉइंट की वायु जो होती है फ्रेंड्स, ये उष्मा की कुचालक होती है। क्या होती है? यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है, वायु जो होती है उष्मा की कुचालक होती है। फ्रेंड्स, जब वायु उष्मा की कुचालक होती है फिर ये क्या करती है? तो फ्रेंड्स, उस वायु उष्मा की कुचालक है, इसलिए वायुमंडल पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रखता है। तो ये आपसे पूछा जाएगा, मतलब जो हमारा वायु होता है ये हमारे वायुमंडल को क्या करता है, वहाँ का जो उसका औसत तापमान है वो दिन के समय और जबकि पूरे वर्ष वो क्या करता है, कांस्टेंट रखता है, यानी ना टेम्परेचर बढ़ने पाता है और ना ही घटने पाता है। तो आप ये याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, वायुमंडल दिन में तापमान को अचानक बढ़ने से रोकता है और रात के समय उष्मा को बाहरी अंतरिक्ष में जाने की दर को भी कम करता है। तो आप इसको याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, चंद्रमा की सतह पे जहां वायुमंडल नहीं है वहां पर तापमान कितना है, 190 डिग्री से माइनस एक सौ नब्बे डिग्री से कितना है, 110 डिग्री तक। तो इसको भी आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वायु की गति या फिर पवनें, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ से क्वेश्चन बनेगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन अभी मैं आपको जिस तरह से बताऊंगी आप उसको अच्छे से सुन लेना, ये आपको कभी नहीं भूलेगा। आप सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे एनसीईआरटी बोलती है कि वायु की गति का कारण क्या है, मतलब जो वायु की गति है उसको हम क्या बोलते हैं, पवनें। तो वायु की जो गति है यानी जो ये हवाएं चलती हैं इसका कारण क्या है और वे कौन से कारक हैं जो उन्हें कभी समीर, जिसको हम ब्रीज बोलते हैं, तो कभी तेज हवा या कभी तूफान के रूप में गति प्रदान करते हैं। यानी हम देखते हैं जैसे जब जब गर्मी होती है और अचानक हवा चलती है तो क्या होता है, हमको बहुत अच्छा फील होता है। लेकिन कभी-कभी हवा इतनी तेज चलती है कि मतलब हमको चिढ़ होती है उससे, मतलब तूफान जैसा। तो मतलब हवाएं मतलब कभी धीरे चलती हैं, कभी तूफान जैसा चलती हैं, तो इनको ये मतलब ये किस वजह से होती हैं, इनके पीछे वजह क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है कि ये सभी प्रक्रियाएं हमारे वायुमंडल में हवा के गर्म होने तथा जलवाष्प के बनने का परिणाम है। यहाँ पे यह भी है कि वर्षा का भी क्या कारण है, ये भी पूछा है। तो फ्रेंड्स, ये सभी वायुमंडल में हवा के गर्म होने तथा जलवाष्प के बनने का परिणाम है, ये आप याद रखना। अब ये देखिए, स्थलीय भाग या जलीय भाग से होने वाले विकिरण के परावर्तन तथा पुनर्विकिरण के कारण वायुमंडल गर्म होता है। तो इसको आप याद रखना, अभी मैं इसको आपको समझा रही हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे है हमारा देखिए ये जो है हमारा जब वायु स्थल, यहाँ पे हम क्या पढ़े हैं, हवा की गति यानी पवनें। देखिए जब वायु स्थल और जल के विकिरण के कारण गर्म होती है, यानी जब वायु स्थल जो है वो जल के विकिरण के कारण गर्म होती है तब यह ऊपर की ओर प्रवाह करती है। चूँकि जल की अपेक्षा स्थल जल्दी गर्म होता है, इसलिए स्थल के ऊपर की वायु जल के ऊपर की वायु से अपेक्षा तेजी से गर्म होगी। और तटीय क्षेत्रों को दिन में देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि स्थल के ऊपर की वायु तेजी से गर्म होकर ऊपर उठना शुरू हो जाती है। जैसे ही यह वायु ऊपर की ओर उठती है वहाँ कम दाब का क्षेत्र बन जाता है। समुद्र के ऊपर की वायु कम दाब वाले क्षेत्र की ओर प्रवाहित हो जाती है। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में वायु की गति पवनों का निर्माण करती है। अब देखिए फ्रेंड्स ये क्या है, ये हो सकता है आपको कुछ भी नहीं समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, चलिए अब हम इसको अच्छे से समझते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एक केस देखेंगे दिन के समय का, और वो क्या होगा हमारा तटीय क्षेत्र होगा। तो अगर हमको दिन वाला समझ में आ जाएगा तो रात वाला उसी का उल्टा हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये है हमारा लैंड वर्सेस सी ब्रिज। अब देखिए आप मान लीजिए एक तालाब के किनारे गए और वो जैसे देखिए हम तटीय क्षेत्र किसको बोलते हैं, जहाँ पे जल हो और ये जो स्थल मंडल हो इसका मिलन हो, मतलब जब भी लैंड एरिया के साम मतलब किनारे पे वहाँ पे समुद्र होगा तो हम इसको क्या बोलते हैं, तटीय क्षेत्र बोलते हैं। अब देखिए ये है हमारा सी और ये है हमारा लैंड वार्मर, यानी जो हमारा जमीन है इस समय पे गर्म है। अब देखिए फ्रेंड्स ये डे का टाइम है यानी दिन का समय है, तो दिन का समय है, ये हमारा सूर्य है, तो सूर्य से यहाँ से क्या होगा, जो भी उसका रेज है वो पृथ्वी पे आएगा, तो क्या होगा, हमारी जो धरती है वो गर्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स जो गर्म हवाएं होती हैं, यहाँ पे आप एक चीज़ याद रखना, जो गर्म हवाएं होती हैं वो हमेशा नीचे से ऊपर की ओर उठती हैं। ध्यान देना फ्रेंड्स, ये लाइन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये लाइन याद हो गया तो समझो आपका काम हो गया। अब देखिए जब दिन का समय होगा तो सूरज निकला रहेगा, जब सूर्य की किरणें पृथ्वी पे पड़ेंगी तो पृथ्वी जो है यानी जो धरती है हमारी वो गर्म हो जाएगी, यानी जो लैंड है वो गर्म हो जाएगा। तो जब वो गर्म हो जाएगा तो वहाँ की जो हवाएं हैं वो गर्म होने के बाद ऊपर उठने लगती हैं। इस तरह से देखिए दिखाया गया है, ये जो वार्म एयर है वो ऊपर की ओर उठने लगती है नीचे से। और फ्रेंड्स यहाँ का क्षेत्र मतलब यहाँ जो जो यहाँ पे हवाएं थी वो ऊपर उठ गई तो वहाँ का स्थान खाली हो गया। अब इस स्थान को भरने के लिए, यहाँ जो स्थान खाली हो गया इसको भरने के लिए ये जो समुद्र की हवाएं हैं ये इसका स्थान ले लेती हैं।
ये इसका स्थान ले लेती हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने क्या देखा, जब सूर्य दिन के टाइम में निकला होता है, उसकी किरणें पृथ्वी पर पड़ती हैं, तो जो हमारी गर्म हवाएँ होती हैं वो ऊपर की ओर उठ जाती हैं और जो समुद्री हवा है वो उसका स्थान ले लेती है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पे हवाएँ किस तरफ से चल रही हैं, समुद्र से स्थल की ओर। इसको ध्यान देना, यही पूछा जा सकता है, वैसे बहुत रेयर चांस है लेकिन पूछा जा सकता है। अगर पूछेगा तो मतलब दिन के समय में मतलब लैंड ब्रिज सी ब्रिज क्या है, दिन में क्या होता है, रात में क्या होता है, हवा किधर से किधर को जाती है, तो ये सब आप याद रखना। दिन का समय होगा, सूर्य होगा, सूर्य से जो किरण होगी धरती पे आएगी, हवा गर्म होगी, ऊपर की ओर उठ जाएगी, फिर जो उसका उस खाली स्थान को भरने के लिए समुद्री हवा उसका स्थान लेने के लिए इधर आएगी। तो फ्रेंड्स इसमें क्या होता है, समुद्र से जो है वो स्थल की ओर हवाएं बहती हैं, तो आप ये ध्यान रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, ये नाइट का टाइम है, क्या है, नाइट का टाइम यानी रात का समय है। तो फ्रेंड्स अब देखिए यहाँ पे आपको ची-, एक चीज़ याद रखना है, जो स्थल होता है वो जल की अपेक्षा, अपेक्षा जल्दी गर्म होता है। स्थल यानी जो लैंड एरिया होता है वो जल की अपेक्षा जल्दी गर्म होता है, और फ्रेंड्स स्थल जो होता है वो जल की अपेक्षा धीरे धीरे ठंडा भी होता है। फ्रेंड्स क्या है, जो जल्दी गर्म होगा वो जल्दी ठंडा भी होगा, यानी जो हमारा लैंड एरिया होता है वो जल की अपेक्षा जल्दी जो है क्या होती है, गर्म होती है, और ये जल की अपेक्षा जल्दी ठंडी भी हो जाती है। तो देखिए जब रात का समय होगा तो क्या होगा, जो हमारा लैंड एरिया होगा वो ठंडा हो जाएगा क्योंकि वो जल्दी ठंडा हो जाएगा, लेकिन जो हमारा सी है वो धीरे धीरे ठंडा होगा। तो यहाँ की जो हवाएं होगी वो क्या होंगी, वो इस समय गर्म होंगी। तो फ्रेंड्स फिर वही केस लगेगा, जो वार्म एयर है वो ऊपर की तरफ जाएगी, नीचे से ऊपर की तरफ। अब इसका स्थान लेने के लिए जो हमारा लैंड एयर है वो कहाँ पे आएगा, समुद्र की तरफ। तो इसमें क्या हो गया, समुद्र से, सॉरी स्थल से समुद्र की तरफ। तो फ्रेंड्स आपको बस इतना ही इसमें याद रखना है, यही है वायु की गति। तो अभी हमने पढ़ा जो कि मतलब वायु की गति जो पवनें हैं उसके पीछे यही सब वजह होती हैं कि मतलब गर्म एयर, वार्म एयर, यही सब हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे तो देखिए अभी हमने यही पढ़ा, तटीय क्षेत्र है, स्थल की वायु, स्थल के ऊपर की वायु तेजी से गर्म होकर ऊपर उठना शुरू हो जाती है। जैसे ही वायु ऊपर की ओर उठती है वहां पे कम दाब का क्षेत्र बन जाता है। समुद्र के ऊपर की वायु कम दाब वाले क्षेत्र की ओर प्रवाहित हो जाती है। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में वायु की गति पवनों का निर्माण करती है। दिन के समय हवा जो है समुद्र से स्थल की ओर होगी। तो यही इतना आप याद रखना, ये कब का है? ये डे टाइम मतलब जब दिन का समय है। और फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है? ये नाइट का, यानी जब रात का समय है तो तो उसमें ये केस लगेगा। तो आप इसको पढ़ लेना। अब देखो रात के समय में स्थल और समुद्र दोनों ठंडे होने लगते हैं क्योंकि सूर्य तो गया, अब वहाँ पे क्या आ गया? चंद्रमा आ गया। तो चंद्रमा से नहीं मतलब मतलब सूर्य वहाँ पे छिप गया, तो अब तो कोई उष्मा आ नहीं रही है पृथ्वी पे, तो दोनों ठंडे होंगे। लेकिन स्थल की अपेक्षा जल धीरे धीरे ठंडा होगा। तो जब यानी स्थल जल्दी से ठंडा हो जाएगा, लेकिन जल जो है वो धीरे धीरे ठंडा होगा, यानी वो गर्म ही रहेगा थोड़ा थोड़ा, तो उसकी हवा ऊपर की ओर उठने लगती है और जो हमारे स्थल की हवा है हवा है वो उसका स्थान लेने, लेने लगती है, यानी जो यहाँ पे है वो स्थल से समुद्र की ओर हवाएं चलने लगती हैं। तो बस यही पे यहाँ पे हमको इतना ही याद रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है हवा की सभी गतियां विभिन्न वायुमंडलीय प्रक्रियाओं का परिणाम है। पृथ्वी के वायुमंडल के आसमान विधियों से गर्म होने के कारण होता है। अब देखिए हवाओं को बहुत से अन्य कारक भी प्रभावित करते हैं, जैसे पृथ्वी की घूर्णन गति, पवन के मार्ग में आने वाली पर्वत श्रृंखलाएं, तो ये सब भी इसको इफेक्ट करती हैं। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा यहाँ पे वर्षा यानी बारिश। तो चलिए बारिश के बारे में देख लीजिए। बारिश के बारे में बस इतना ही याद रखना है कि दिन के समय जब जलीय भाग गर्म हो जाते हैं, अभी हमने पढ़ा ना, दिन के समय में जब जलीय भाग गर्म हो जाते हैं तब बहुत बड़ी मात्रा में जलवाष्प बन जाती है। फ्रेंड्स जब भी जल गर्म होता है तो वहाँ से वाष्प बनती है ना, तो जब दिन के समय में जब जल गर्म हो जाते हैं तो क्या बनती है? जलवाष्प बनती है, और यह वाष्प वायु में प्रवाहित हो जाती है और, और यहाँ पे वायु अपने साथ जलवाष्प को लेकर ऊपर की ओर उठ जाती है। जैसे ही वायु ऊपर की ओर जाती है यह फैलती है और ठंडी हो जाती है। ठंडा होने के कारण हवा में उपस्थित जो जलवाष्प है छोटी-छोटी जल की बूंदों के रूप में संघनित हो जाती है, और एक बार जब जल की बूंदें निर्मित हो जाती हैं तो ये वे संघनित होने के कारण बड़ी हो जाती हैं। जब ये बूंदें भारी हो जाती हैं और बड़ी हो जाती हैं तब ये वर्षा के रूप में नीचे की ओर गिरती हैं। तो फ्रेंड्स ये तो सिंपल है ना, जब मतलब क्या हुआ, जब दिन के समय में जो भी जलीय इलाका है वो क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, तो जो हमारी गर्म हवाएं हैं वो ऊपर की ओर जलवाष्प के साथ उठती हैं, वहाँ पे जाके वो संघनित हो जाती हैं छोटी-छोटी बूंदों में। अब वो छोटी-छोटी बूंदें जो है वो संघनन करके और भी बड़ी हो जाती हैं, भारी हो जाती हैं, फिर भारी होके वो क्या करती हैं, ज़मीन पे बारिश के रूप में आती हैं। बस यही इतना यहाँ पे याद रखना है। और जब वायु का तापमान काफ़ी कम हो जाता है ये हिमवृष्टि या ओले के रूप में अवक्षेपित हो जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वर्षा का जो पैटर्न होता है, यानी बारिश कैसे होगी, किस तरह से होगी, ये किस पे निर्भर करता है, तो ये निर्भर करता है पवनों के पैटर्न पर, यानी वर्षा का पैटर्न पवनों के पैटर्न पर निर्भर करता है। भारत के बहुत बड़े भूभाग में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिम या फिर उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है।
अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा वायु प्रदूषण। तो आप लोगों को पता ही होगा वायु प्रदूषण क्या है हमारा। वायु प्रदूषण क्या होता है, यानी हमारा जो इन्वायरमेंट है वहाँ पे जो एयर है उसमें अनडिजायरेबल चेंज, यानी जो कि हम नहीं चाहते चाहते हैं ऐसा कोई चेंज हो, लेकिन फिर भी वो होगा। अनडिजायरेबल चेंज जो होते हैं हमारे एयर में उसको हम क्या बोल देते हैं, एयर पॉल्यूशन बोल देते हैं। अब देखिए जीवाश्म ईंधन जो होते हैं, जैसे कोयला होता है, पेट्रोलियम हो गया हमारा, इसमें नाइट्रोजन और सल्फर की मात्रा बहुत कम होती है। जब ये ईंधन जलते हैं, यानी जब जीवाश्म ईंधन कोयला या पेट्रोलियम को जलाया जाता है, तब नाइट्रोजन और सल्फर भी इसके साथ जलते हैं और ये नाइट्रोजन और सल्फर के विभिन्न ऑक्साइड उत्पन्न करते हैं और ये वर्षा के जल में मिलकर अम्लीय वर्षा भी करते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये याद रखना, आपसे पूछा जाता है कि अम्लीय वर्षा में किसका किसका ऑक्साइड होता है मेनली, तो वो होता है फ्रेंड्स नाइट्रोजन और सल्फर का ऑक्साइड, यानी NO2 और SO2। तो ये आप याद रखना, यहाँ पे नाइट्रोजन और सल्फर का ऑक्साइड होता है अम्लीय जल में, अम्लीय वर्षा में। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जलवाष्प के रूप में वायुमंडल में, इसको छोड़िए, देखिए पृथ्वी की सतह पर पाया जाने वाला अधिकतर जल समुद्र और महासागरों में है तथा यह खारा है। अब अभी हम तक, अभी मतलब हमने क्या पढ़ा था कि पचहत्तर परसेंट क्या है, जल है, हमने यही पढ़ा था ना, पचहत्तर परसेंट क्या है, जल है। लेकिन फ्रेंड्स देखिए, कभी जब किसी से बात करो ना पानी बचाने की, मतलब पानी बचाया करो, तो लोग क्या बोलते हैं, अरे पृथ्वी का तीन भाग तो जल से घिरा है, फिर हमको पानी की क्या क्या कमी होगी। लेकिन उनको इतना नहीं समझ आता कि जो हमारा जल है वो समुद्र और महासागरों में है और ये खारा है, जिसका यूज हम नहीं कर सकते हैं अपने जीवन के लिए, वो हमारे लिए है ही नहीं। शुद्ध जल जो होता है वो बर्फ के रूप में दोनों ध्रुवों पर तथा बर्फ से ढके पहाड़ों पर ही पाया जाता है। तो फ्रेंड्स पानी जितना से ज़्यादा हो सके उतना ही कम खर्च करना चाहिए, केवल अपने ज़रूरतों के हिसाब से ही खर्च करना चाहिए। और जिनको ये नहीं समझ में आता उनको आप भी समझाइए कि जो हमारा ज़्यादातर ये जल जो हमको, जो हम बोलते हैं, जो हमारा मिसकंसेप्शन है कि हमारा पृथ्वी तो तीन भाग वाटर से घिरा है, फिर क्या जल की कमी होगी, तो फ्रेंड्स उनकी ये गलत फहमी है, क्योंकि ये समुद्र और महासागरों में जो जल पाया जाता है ये खारा होता है, ये हमारे यूज करने लायक नहीं होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भूमिगत जल, नदियों, झीलों और तालाबों का जल भी शुद्ध होता है। अब देखिए यहाँ पे जल इतना आवश्यक क्यों है, मतलब यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं कि जल के लाभ क्या हो सकते हैं। देखिए सभी कोशिकाएं प्रक्रियाएं जलीय माध्यम में ही होती हैं, यानी जितनी भी सेल प्रोसेस होती हैं वो जलीय माध्यम में होती हैं और शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में पदार्थों का संवहन यानी कंडक्शन घुली अवस्था में ही होता है। तो ये भी आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स ये सब आप पढ़ लेना, ये सब बहुत इजी है, यहाँ से कुछ भी क्वेश्चन बनने के चांस नहीं है, पर आप अपनी जानकारी के लिए इसको पढ़ लेना।
अब देखिए जल प्रदूषण भी आपको पता है, जब हमारे जल में अनडिजायरेबल चेंज होते हैं तो वहाँ पे हम उसको जल प्रदूषण बोल देते हैं, तो ये सब पता ही है। देखिए मृदा में खनिज की प्रचुरता। अब देखिए सबसे बाहरी परत जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, यानी जो हमारे अर्थ का सबसे बाहरी परत होता है उसको हम क्या बोलते हैं, क्रस्ट बोलते हैं या फिर भूपृष्ठ बोलते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम ये देखते हैं कि मृदा कैसे बनती है, या, यानी जो हमारी भूपृष्ठ है जिसको हम सॉयल बोल, जो हमारे सॉयल का निर्माण करती है, तो ये सॉयल बनती कैसे है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला जो होता है सूर्य। अब हमारे दिमाग में आ रहा होगा कि मतलब आखिर सूर्य कैसे, आखिर सूर्य कैसे मृदा बनाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिन के समय पत्थर को गर्म कर देता है, सूर्य जो है दिन के समय पत्थर को गर्म कर देता है, जिससे वे प्रसारित हो जाते हैं, यानी वो फैल जाते हैं। और रात के समय ये पत्थर ठंडे हो, हो जाते हैं। जब ठंडे हो जाते हैं तो वो संकुचित हो जाते हैं, क्योंकि पत्थर का प्रत्येक भाग असमान रूप से प्रसारित होता है तथा संकुचित होता है। यानी आसमान भाग से क्या, क्या मतलब है कि मतलब कोई ज़रूरी नहीं जितना भी उसका भाग हो वो एक रूप से ही मतलब समान रूप से फैले और संकुचित हो। तो ऐसा बार बार जब होगा तो पत्थर में क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, दरार आ जाती है तथा ये अंत में ये बड़े पत्थर टूटकर छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित हो जाते हैं। तो इस तरह से सूर्य जो है फ्रेंड्स यहाँ पे इनडायरेक्टली रोल निभाता है, लेकिन आप याद रखना मृदा बनाने के लिए सूर्य की जरूरत होती है। अब देखिए सेकंड फैक्टर क्या, क्या है यहाँ पे हमारा, जल। सेकंड फैक्टर है हमारा जल। जल यहाँ पे दो प्रकार से सहायता करता है मृदा के निर्माण में। देखिए पहला तो ये सूर्य के ताप से बने पत्थरों की दरार में जल जा सकता है, यानी जहाँ से कोई गैप है वहाँ से जल इजीली मूव कर सकता है ना। तो यदि यह जल बाद में जम जाता है तो यह दरार को और अधिक चौड़ा कर देगा। जब वहाँ पे वो जम जाएगा तो दरार सिकुड़ नहीं पाएगी, तो वो चौड़ा ही हो जाएगा ना। तो और यहाँ पे दूसरा क्या है फ्रेंड्स, ये बहता हुआ जल जो है वो कठोर पत्थरों को भी तोड़ फोड़ देता है। तो आप ये याद रखना, बहता हुआ जो जल होता है वो कठोर से कठोर पत्थर को तोड़ फोड़ देता है। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा वायु। वायु किस तरह से मृदा के निर्माण में हेल्प करती है? तो जब जल में पत्थर एक दूसरे से टकराने के कारण टूटते हैं तो उसी प्रकार तेज हवाएं भी पत्थरों को तोड़ देती है। वायु जल की ही तरह बालू को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे यहाँ पे जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जीव, यानी जो जीव होते हैं यानी ऑर्गेनिज्म होते हैं, ये भी मृदा के बनने की प्रक्रिया में प्रभाव डालते हैं। यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट जो होता है वो होता है हमारा फ्रेंड्स लाइकेन होता है। आप याद रखना मृदा के निर्माण में लाइकेन बहुत बड़ा रोल निभाता है। अब देखिए यहाँ पे कैसे, आखिर कैसे लाइकेन यहाँ पे रोल निभाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक पदार्थ छोड़ते हैं लाइकेन जो होते हैं, जब वो पत्थरों की समा, सतह पर उगते हैं तो आपने लाइकेन के बारे में पढ़ा ही होगा, ये fungal association of fungi and algae, उनका वो मतलब एक सिम्बियोटिक एसोसिएशन होते हैं। तो देखिए जब ये मतलब लाइकेन पत्थरों पे उगते हैं तो वहाँ पे वो एक पदार्थ यानी एक केमिकल छोड़ते हैं जो पत्थर की सतह को चूर्ण के समान कर देता है, यानी उसको चूर्ण उसको चूर्ण बना देता है, यानी उसको छोटे छोटे पार्टों में तोड़ देता है, उसका पाउडर बना देता है और मृदा की एक पतली परत का निर्माण करता है। और फ्रेंड्स अब इस इस सतह पर मांस जैसे दूसरे छोटे पौधे छोटे पौधे उगने में सक्षम हो जाते हैं। फ्रेंड्स मांस लाइकेन तो पत्थर पे उग सकता है, लेकिन मांस पत्थर पे नहीं उग सकता। जब लाइकेन इसको छोटे छोटे पार्ट में तोड़ देगा फिर उस पर क्या होंगे, मांस मतलब मांस जो होते हैं मॉस जो हमारे ब्रायोफाइट होती हैं वो वहाँ पे उगने स्टार्ट हो जाते हैं और ये पत्थर की मतलब पत्थर को और अधिक तोड़ते हैं। बड़े पेड़ों की मूल यानी जो जड़ें होती हैं कभी कभी पत्थरों में बनी दरारों में चली जाती हैं और वे दरार को चौड़ा कर देती हैं। तो इस तरह से हमारे मिट्टी का निर्माण होता है। अब देखिए फ्रेंड्स मृदा जो होता है, मिट्टी जो होता है ये एक मिश्रण होता है। इसमें क्या क्या होता है अब ये देखिए, इसमें सड़े गले जीवों के टुकड़े भी मिलते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, ह्यूमस। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, ह्यूमस बोलते हैं। तो हमारे मिट्टी में जो सड़े गले जीवों के टुकड़े होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ह्यूमस बोलते हैं। ये देखिए, अब देखिए फ्रेंड्स मृदा की संरचना का मुख्य कारक क्या होते हैं, ह्यूमस होते हैं, क्योंकि यह मृदा को संरक्षित बनाता है और वायु तथा जल को भूमि के अंदर जाने में सहायक होता है। और किस मृदा पर कौन सा पौधा होगा, किस मृदा पर कौन सा पौधा होगा यानी कौन सी मिट्टी किस चीज़ के लिए उपयुक्त है, यह किस बात पर निर्भर करता है कि मृदा में पोषक तत्व कितने हैं, ह्यूमस की मात्रा कितनी है और उसकी गहराई कितनी है। तो फ्रेंड्स अगर कभी आपको लगता है कि मिट्टी खूब नीचे तक होती है तो ऐसा नहीं होता है। वो फ्रेंड्स एक मतलब उसकी एक पतली परत होती है, मतलब इतना भी नहीं। अगर कभी आप कुआँ खोदें तो वहाँ आप देखेंगे थोड़ी टाइम के बाद वहाँ पे कंकड़ पत्थर ये सब मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। तो देखिए ऊपरी मृदा यानी जो हमारे हमारी मिट्टी होती है ऊपर की, उसकी गुणवत्ता जो उस क्षेत्र की जैविक विविधता को भी निर्धारित करती है। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हम देखते हैं पौधों की जड़ें मृदा अपरदन को यानी सॉइल इरोजन को रोकने में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप बहते जल का ऊपरी मृदा सतह की मृदा पर प्रभाव क्या होगा। अब देखिए अगर यहाँ पे जैसे हम बोलते हैं कि अगर हमको सॉइल इरोजन रोकना है तो वहाँ पे हमको खूब ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्टेशन करना चाहिए, यानी वहाँ पे अधिक से अधिक पेड़ लगाना चाहिए, हमको डिफॉरेस्टेशन कम से कम करना चाहिए। तो देखिए अगर यहाँ पे फसल है तो फसल की जड़ें जो होंगी वो मृदा को रोक के रखेंगी, उससे हमारी मृदा नहीं बहेगी। देखिए यहाँ पे कोई भी सॉइल पार्टिकल नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स अगर ये खाली ऐसे ही मृदा है, वहाँ पे कोई फसल नहीं है, तो वहाँ पे उसको रोकने के लिए कुछ भी नहीं है, तो जब भी पानी आएगा तो क्या होगा, ये मिट्टी जो है बह जाएँगी, यानी उसका क्षरण हो जाएगा, उसका इरोजन हो जाएगा, वो इस तरह से दूसरे जगह पे चली जाएँगी। यानी मिट्टी का एक जगह से दूसरे स्थान पर बह जाना, बहकर दूसरे स्थान पर चले जाना, इसको हम क्या बोलते हैं, सॉइल इरोजन बोलते हैं। तो देखिए जंगलों का कटना जो कि पूरे विश्व में हो रहा है ऐसा, तो फ्रेंड्स ये ना केवल जैविक विविधता को नष्ट कर रहा बल्कि मृदा के अपरदन के लिए भी उत्तरदायी है ये। तो ये आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स जैव रासायनिक चक्रण क्या है यहाँ पे, जैव रासायनिक चक्रण। तो फ्रेंड्स जैव रासायनिक चक्रण क्या होता है, जैसे हम देखते हैं कि जो हमारा पृथ्वी है यहाँ पे जैविक घटक भी होते हैं, अजैविक घटक घटक भी होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जैविक घटक और अजैविक घटक दोनों के बीच में अंतःक्रिया होती रहती है और उस अंतःक्रिया को, उस सामंजस्य को बिठाने के लिए उसको मतलब जीवमंडल को गतिशील और स्थिर बनाता है कौन, जैव रासायनिक चक्रण। तो फ्रेंड्स अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं जलीय चक्र। तो देखिए जलीय चक्र में क्या होता है, पूरी प्रक्रिया को जिसके द्वारा जल, मतलब जलीय चक्र एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जल जलवाष्प बनता है और वर्षा के रूप में सतह पर गिरता है और फिर नदियों के द्वारा समुद्र में पहुंच जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जलीय चक्र बोलते हैं। तो चलिए देख देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं प्रकृति में जल चक्र, यानी अभी जो हम देखें जल चक्र ये चलता कैसे है ये हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी पृथ्वी होती है, यह है हमारा पृथ्वी। अब इसके नीचे जो भी पाया जाएगा क्या होगा, जल, मतलब इसके नीचे जल तो पाया ही जाता है पृथ्वी के नीचे, तो उसको हम क्या बोलते हैं, भूजल। और जो पृथ्वी के सतह पर पाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, सतही जल, यानी जो सतह पे पाया जाता है सतह जल, सतही जल। तो देखिए फ्रेंड्स जो हमारे सतह पर ये जल पाया जाता है, यहाँ से क्या होता है, ये मतलब जल जो है वो जब सूर्य की किरणें आती हैं तो जल गर्म हो जाता है और गर्म होने के बाद जलाशयों का जो पानी है वो जलवाष्प बनकर ऊपर उड़ने लगता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, वाष्पोत्सर्जन यानी इवेपोरेशन नाम दे देते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इवेपोरेशन के बाद यहाँ पे कंडेंसेशन होता है, यानी संघनन होता है, जिससे बादल जो है वो बनते हैं। तो फ्रेंड्स जब संघनन होगा, वर्षा की बूंदें बनेंगी, फिर वो कंडेंसेशन होके फिर क्या होंगी, ये पृथ्वी पर वापस आएंगी बारिश के रूप में। तो फ्रेंड्स क्या होता है, पहले तो सूर्य की किरणें आएंगी, जल गर्म होगा, वाष्पो जलवाष्प बनेगा और वाष्पोत्सर्जन के द्वारा ये वायुमंडल में जाएगा, फिर वहां से बादल बनेगा, बादल से क्या होगा, कंडेंसेशन होकर वर्षा की बूंदें बनेंगी, फिर वहां से हमारा वर्षा के रूप में जो वो जल है वो नीचे फिर से समुद्र में आ जाएगा। तो इस तरह से ये चक्र चलता रहता है, फिर से ये गर्म होगा, फिर से वाष्पो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा ऊपर जाएगा, फिर से कंडेंसेशन होगा, फिर से बारिश होगी, फिर से वो जल वापस मिल जाएगा। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, जल चक्र। यानी बार बार उसी एक ही साइकिल का रिपीट होना, रिपीट होना, रिपीट होना, इसी को हम क्या बोलते हैं, चक्र बोलते हैं। तो ये होगा हमारा जल चक्र। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम देखते हैं नाइट्रोजन चक्र। तो नाइट्रोजन चक्र से पहले आप ये जान लीजिए, जो हमारा वायुमंडल होता है उसमें नाइट्रोजन कितनी होती है, अठहत्तर प्रतिशत होती है नाइट्रोजन। देखिए फ्रेंड्स, नाइट्रोजन बहुत सारे अणुओं का भाग होता है, तो उसमें से ये प्रोटीन जो है इसमें भी नाइट्रोजन होता है। न्यूक्लिक अम्ल जो हमारे होते हैं जैसे डीएनए आरएनए, इसमें भी नाइट्रोजन चक्र होता है। और कुछ विटामिन्स होते हैं उसमें भी नाइट्रोजन होता है। डीएनए मीन्स क्या होता है, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। आरएनए क्या होता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो इसका फुल फॉर्म भी आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नाइट्रोजन साइकिल देखिए, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो वायुमंडल होगा वहाँ पे क्या होगा, नाइट्रोजन होगा। अब ये नाइट्रोजन जो होगा यहाँ, तो पौधे जो होते हैं फ्रेंड्स, ये डायरेक्टली वायुमंडल से नाइट्रोजन को नहीं लेते हैं, डायरेक्टली ये नाइट्रोजन को N2 के फॉर्म में नहीं लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले नाइट्रोजन का नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है, उसके बाद ये जो हरे पौधे हैं ये उनके जीवद्रव्य में, मतलब हरे पौधे उनको प्राप्त करते हैं, ये इनके जीवद्रव्य में जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे अमोनिफिकेशन होता है, यानी अमोनियाकरण होता है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे अमोनिया बनता है, अमोनिया के बाद फिर से ये नाइट्राइड में कन्वर्ट हो जाता है, नाइट्राइड से फिर ये नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद डीनाइट्रिफिकेशन प्रक्रिया के द्वारा ये जो हमारा नाइट्रोजन है फिर से वायुमंडल में जाके मिल जाता है। या फिर फ्रेंड्स, हरे पौधे के बाद यहाँ पे अमोनिफिकेशन ना होने के बजाय यहाँ से जो जंतु होते हैं, एनिमल जो होते हैं, क्योंकि एनिमल पौधों पे ही डिपेंड होते हैं, यानी जो हम एनिमल होते हैं हम पौधों पर ही डिपेंड होते हैं। तो जब हम पौधों को वहाँ से ग्रेन्स उसका जो कुछ भी पौधों से लेंगे तो जो नाइट्रोजन है वो हमारे भी अंदर जाएगा, फिर यहाँ से अमोनिया बनेगा, फिर अमोनिया से ये नाइट्राइड में चेंज हो जाएगा, नाइट्राइड से फिर से नाइट्रेट में चेंज होगा और नाइट्रेट से फिर ये वायुमंडल में जाके फिर से मिल जाएगा नाइट्रोजन के फॉर्म में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक तो ये हो सकता है कि वायुमंडल से नाइट्रोजन जो है नाइट्रिफिकेशन के द्वारा, यानी नाइट्रिफिकेशन के द्वारा ये नाइट्रेट में चेंज हो सकती है, यानी हमारे वायुमंडल में जो ऑक्सीजन है, ये या तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण होगा, फिर पौधे इसको ले लेंगे, या तो ये हो सकता है, या फिर क्या होगा, डायरेक्टली यहाँ पे नाइट्रोजन का क्या होगा, नाइट्रिफिकेशन होगा, और नाइट्रिफिकेशन के बाद ये फिर से नाइट्रेट में चेंज हो जाएंगे और डीनाइट्रिफिकेशन के प्रक्रिया के द्वारा फिर से ये वायुमंडल में मिल जाएंगे। तो आप बस इतना याद रखना कि नाइट्रोजन जो वायुमंडल में होता है वहाँ से पौधे पौधे डायरेक्टली नाइट्रोजन को नहीं गेन कर सकते हैं, वो इसको नाइट्राइट के फॉर्म में, नाइट्रेट के फॉर्म में वहाँ से ये इसको लेते हैं। तो फ्रेंड्स डायरेक्टली पौधे नाइट्रोजन को एक्सेप्ट या गेन नहीं कर सकते हैं, वहाँ पे हमको नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना पड़ता है, उसके बाद जो है ये पौधे उसको एक्सेप्ट करते हैं, फिर अमोनिया करण होता है यानी अमोनिफिकेशन होता है, फिर अमोनिया रिलीज वहाँ से बनता है, अमोनिया के बाद नाइट्राइट बनता है, नाइट्राइट नाइट्रेट में चेंज हो जाता है, फिर से ये वायुमंडल में मिल जाता है और ये साइकिल रिपीट होती रहती है। इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इसीलिए हम इसको नाइट्रोजन चक्र बोलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स नाइट्रोजन और कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, एल्केलाइड जो होते हैं और यूरिया, इसमें भी नाइट्रोजन पाया जाता है। तो friends N H two C O N H two ये होता है हमारे यूरिया का फॉर्मूला, तो इसको भी आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले ये बैक्टीरिया या तो स्वतंत्र रूप में रहते हैं या फिर द्विबीजपत्री पौधों की कुछ स्पीसीज के साथ रहते हैं। और वो स्पीसीज क्या होता है, जो कि हमारा होता है फलीदार पौधा, जिसको हम क्या बोलते हैं, लेग्यूम। लेग्यूम प्लांट जो होते हैं वहाँ पे उनकी जड़ों के साथ ये रहते हैं। और लेग्यूम प्लांट में क्या क्या आता है हमारा, जैसे पीज हो गया, जो भी हमारे दहल दलहनी फसलें होती हैं मुख्य रूप से, जैसे हमारा मटर हो गया, उसके साथ में उसके रूट के साथ में ये बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन, बैक्टीरिया के अलावा नाइट्रोजन परमाणु नाइट्रेट्स और नाइट्राइट में भौतिक क्रिया के द्वारा बदलते हैं, तो इसको भी आप याद रखना। अब देखिए उच्च ताप तथा उच्च दाब पर नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के ऑक्साइड में बदल देता है। अब देखिए ये ऑक्साइड जल में घुलकर नाइट्रिक तथा नाइट्रस अम्ल बनाते हैं और वर्षा के साथ भूमि की सतह पर गिरते हैं। और फिर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पौधे जो है नाइट्रेट्स को नाइट्राइट को ग्रहण करते हैं, पौधे नाइट्रेट्स और नाइट्राइट को ग्रहण करते हैं, वो डायरेक्टली नाइट्रोजन को ग्रहण नहीं करते हैं तथा उन्हें अमीलो अमीनो अम्ल में बदल देते हैं, जिनका उपयोग प्रोटीन बनाने में किया जाता है। तो फ्रेंड्स प्रोटीन का बेसिक यूनिट अगर आपसे पूछे तो वो क्या होता है, अमीनो अम्ल होता है। और इन सब चीज़ों के बारे में आरएनए, डीएनए, अमीनो अम्ल, प्रोटीन, फैट, ये सब जो होता है इसके बारे में हम कहाँ पे पढ़ते हैं, बायोमोलिक्यूल में। वैसे हमारे सिलेबस में नहीं दिया है तो बहुत कम चांस है हम इसको पढ़ेंगे, फिर भी हम देख लेंगे लास्ट में जब हमारा सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसको देख लीजिए, जंतु या पौधे की जब मृत्यु हो जाती है, मिट्टी में मौजूद अन्य बैक्टीरिया विभिन्न यौगिकों में स्थित नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट में बदल देते हैं। अन्य तरह के बैक्टीरिया इन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट को नाइट्रोजन तत्व में बदल देते हैं। इसी प्रकार प्रकृति में एक नाइट्रोजन चक्र होता रहता है। और अब देखिए फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट है हमारा कार्बन चक्र। तो फ्रेंड्स कार्बन चक्र पढ़ने के पहले हम ये देख लेते हैं, कार्बन जो होता है वो बहुत सारी अवस्थाओं में पाया जाता है, यानी इसके कई सारे स्टेजेज होते हैं। जैसे हमारा होता है हीरा, मतलब कार्बन जो है हीरे के रूप में, ग्रेफाइट के रूप में भी पाया जाता है। यौगिकों के बहुत से रूप में है जो हमारा कार्बन होता है वो पाया जाता है। जैसे वायुमंडल में कार्बन जो है वो सी ओ टू के रूप में यानी कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में पाया जाता है। विभिन्न प्रकार के खनिजों में ये कार्बोनेट या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट के रूप में पाया जाता है तथा सभी जीव रूप कार्बन आधारित अणुओं जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, न्यूक्लिक अम्ल, विटामिन पर ये आधारित होता है। और बहुत सारे जंतुओं के बाहरी और भीतरी कंकाल भी कार्बोनेट लवणों के बने होते हैं, तो इसको भी आप याद रखना। तो फ्रेंड्स कार्बन जो है वो कई सारे स्टेजेस में पाया जाता है, तो ये आप याद रखना कौन से कौन से चीज़ में कौन से स्टेज में ये पाया जाता है। और अब देखिए फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो होती है सभी हरे पौधों में जिनमें कि क्लोरोफिल होता है, इस मूल क्रिया द्वारा कार्बन जीवन के विभिन्न प्रकारों में समाविष्ट होता है, यानी वायुमंडल में या जल में घुले कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज अणुओं में बदल देती है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो कार्बन चक्र होता है इसके बारे में हम देख लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स कार्बन तो हमारे वायुमंडल में कार्बन किस रूप में पाया जाता है, सी ओ टू के रूप में, ये आप याद रखना। तो फ्रेंड्स वायुमंडल में कार्बन जो है सी ओ टू के रूप में पाया जाता है। अब यहाँ से पौधे इसका यूज करते हैं किस प्रोसेस के लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए। तो फोटोसिंथेसिस के लिए पौधे जो है वायुमंडल से कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड को गेन करते हैं। और फिर यहाँ पे जो प्लांट होते हैं उन पे क्या डिपेंड होते हैं, जंतु यानी एनिमल, एनिमल पौधों पे डिपेंड होते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे अब हमको कार्बन चाहिए तो हम क्या करेंगे, क्या हम डायरेक्टली कोयला उठा के खाने लगेंगे फिर हमको कार्बन मिल जाएगा? ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसके द्वारा पौधे फोटोसिंथेसिस करते हैं, फिर जो जंतु होते हैं वो पौधे पे डिपेंड होते हैं। तो इस तरह से फिर जो जंतु होते हैं वो श्वसन करते हैं, मतलब जब रेस्पिरेशन करते हैं तो हम क्या बोलते हैं, हम ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और सी ओ टू को बाहर छोड़ते हैं। तो फ्रेंड्स जो जब जंतु जो है वो रेस्पिरेशन करेगा तो श्वसन करेगा तो वहाँ से सी ओ टू फिर से वातावरण में चली जाएगी। तो ये तो सिंपल हुआ ना, वायुमंडल में क्या है, सी ओ टू यानी कार्बन जो है वायुमंडल में सी ओ टू के रूप में पाया जाता है। पौधे उसको गेन करेंगे फोटोसिंथेसिस के लिए, फिर जानवर जो है जंतु जो है वो पादपों पे डिपेंड होते हैं, फिर जंतु जो है एनिमल जो है वो रिस्पायर करेंगे, फिर से जो है वो सी ओ टू वायुमंडल में चली जाती है। या फिर देखिए जो कार्बनिक यौगिक यानी पादप के बाद जब ये पादप मर जाएंगे, ये पौधे मर जाएंगे, फिर कई मतलब ऐसा नहीं है वो तुरंत कोयला में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स लाखों करोड़ों वर्ष लगते हैं एक मतलब मरे हुए पौधों को कोयला में कन्वर्ट होने के लिए। तो फ्रेंड्स ये कार्बनिक यौगिक जो, जो यानी जो पादप हैं ये कोयला में कन्वर्ट होता हो जाते हैं जब ये डेड हो जाते हैं।
अब देखिए, या तो सी ओ टू जो है वो पानी में कार्बोनेट के रूप में पाया जाता है या फिर चूना पत्थर के रूप में, और या फिर ये जो कार्बनिक पौधे हैं या तो इनके मरने के बाद ये कोयला बन जाएंगे या फिर पेट्रोलियम बन जाएंगे, या फिर फ्रेंड्स देखिए जो जंतु होते हैं ये इनका यूज अकार्बनिक कार्बोनेट यानी अपना सल्क बनाने में भी यूज करते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो हमारा ये जो सी ओ टू होता है ये इसका चक्रण होता रहता है, यानी ये यहाँ पे गेन होते हैं लेकिन किसी तरह से फिर से वायुमंडल में चले जाते हैं। तो ये चक्र चलता रहता है और इस तरह से हम इसको नाम दे देते हैं कार्बन चक्र। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी जीवित प्राणी होते हैं उनको ऊर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया में ग्लूकोज का उपयोग होता है और श्वसन की क्रिया द्वारा ग्लूकोज को कार्बन डाइऑक्साइड में बदलने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए, जल की तरह कार्बन की विभिन्न भौतिक एवं जैविक क्रियाओं के द्वारा पुनर्चक्रण होता रहता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ग्रीन हाउस प्रभाव, तो इसको अभी हम थोड़ा देर बाद देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं ऑक्सीजन चक्र। तो जैसा कि हमको पता है हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन कितनी होती है, इक्कीस परसेंट होती है और यौगिकों के रूप में तथा वायु में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में भी ये पाई जाती है। तो ये भी आप याद रखना। अब देखिए, धातुओं तथा सिलिकॉन के ऑक्साइडों के रूप में भी ये पाई जाती है, कार्बोनेट, सल्फेट, नाइट्रेट तथा अन्य खनिजों के रूप में भी ये पाई जाती है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे यह जो है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, वसा अर्थात जिसको हम लिपिड बोलते हैं, इसके रूप में भी ये पाया जाता है जो हमारा ऑक्सीजन होता है। तो ये आप याद रखना। और अब देखिए यहाँ पे जो हमारा वायु होता है यानी जो हमारा ऑक्सीजन चक्र होता है, इसके बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन जो है वो ओ टू के फॉर्म में पाई जाती है। तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, जो जो भी एनिमल होते हैं, जो भी प्लांट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, श्वसन करते हैं। तो फ्रेंड्स आप बताइए, जब पौधे श्वसन करते हैं तो वो अपने अंदर क्या लेते हैं, वो क्या इनहेल करते हैं, ऑक्सीजन करते हैं या फिर सी ओ टू करते हैं? आप बताइए, आप वीडियो को रोकिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि जब पौधे रेस्पायर करते हैं, जब श्वसन करते हैं तो वो क्या लेते हैं, वो टू लेते हैं या फिर सी ओ टू लेते हैं, क्या लेते हैं? तो फ्रेंड्स देखिए, हो सकता है आपको ये पता हो कि पौधे सी ओ टू लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जितने भी एनिमल होते हैं यानी जो जानवर होते हैं या हम लोग होते हैं और जो हमारे प्लांट होते हैं, वो क्या करते हैं, वो श्वसन के लिए ओ टू ही लेते हैं। हमारा प्लांट भी श्वसन के लिए ओ टू ही लेता है। तो आप ये भूल जाइए कि वो सी ओ टू लेता है। फ्रेंड्स जो प्लांट होता है वो सी ओ टू का उपयोग फोटोसिंथेसिस में करता है, ना कि रेस्पिरेशन में। रेस्पिरेशन में जो हमारा प्लांट होता है वो ओ टू लेता है, तो ये आप याद रखना। तो फ्रेंड्स जितने भी जीवित ऑर्गेनिज्म हो गए, यानी जैसे हम लोग हो गए या प्लांट हो गया, वो इन्वायरमेंट से ओ टू के ले, ओ टू को लेंगे और फिर वहाँ से एच टू ओ भी बनेगा। तो ये जो एच टू ओ है ये फिर से प्रकाश संश्लेषण में इसका यूज हो जाता है और फिर से प्रकाश संश्लेषण जब होगा तो वहाँ से ऑक्सीजन बाहर निकलेगी, यानी वो हमारे वायुमंडल में रिलीज होगी और इस तरह से ये साइकिल चलती रहेगी। या फिर देखिए फ्रेंड्स, श्वसन के बाद क्या हो सकता है, वहाँ से सी ओ टू भी बन सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स जब रेस्पायर करते हैं हम तो वहाँ से सी ओ टू भी बाहर निकलती है और पानी भी बनता है। तो ये आप याद रखना, रेस्पिरेशन के प्रोसेस में सी ओ टू भी बाहर निकलता है एज अ बाई प्रोडक्ट और एच टू ओ भी निकलता है। तो एच टू ओ निकलेगा डायरेक्टली फोटोसिंथेसिस में यूज होगा और वो ऑक्सीजन में मिल जाएगा, और सी ओ टू बनेगा तो वो भी प्रकाश संश्लेषण में यानी फोटोसिंथेसिस में यूज होगा और वहाँ से क्या बनेंगे, कार्बनिक अणु जैसे C six H twelve O six, जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्लूकोज, ग्लूकोज। तो इसको आप याद रखना, फिर से ये श्वसन में यूज होगा और इस तरह से फिर से प्रकाश संश्लेषण होगा और फिर से ये वायुमंडल में ऑक्सीजन चली जाएगी। तो इस तरह से ये चक्र चलता रहता है, इसीलिए हम इसको क्या बोल देते हैं, ऑक्सीजन चक्र। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ऑक्सीजन होता है उसका मतलब उसका यूज तीन प्रक्रिया में होता है। एक तो श्वसन में होता है, दूसरा दहन में यानी कंबसन में होता है, या फिर नाइट्रोजन के ऑक्साइड के निर्माण में भी होता है। अब देखिए वायुमंडल में ऑक्सीजन में केवल एक ही मुख्य प्रक्रिया जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके द्वारा ये लौटती है, इस प्रकार से प्रकृति में ऑक्सीजन चक्र चलती रहती है, तो ये आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट लाइन, बैक्टीरिया के द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं होती है। ध्यान देना, बैक्टीरिया के द्वारा जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, वहाँ पे वो वहाँ पे ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, नहीं होती, नहीं होती है। तो ये आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे हमने एक टॉपिक छोड़ा हुआ है, वो हमारा ग्रीन हाउस प्रभाव। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम ग्रीन हाउस प्रभाव को जानने से पहले ये देख लेते हैं कि ग्रीन हाउस होता क्या है, ग्रीन हाउस क्या होता है। तो अभी देखिए यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, ये इस तरह से एक घर जैसा स्ट्रक्चर होता है। देखिए ये दिख रहा है ना, तो देखिए यहाँ पे क्या लगे हुए हैं, ग्लास लगे हुए हैं, यानी शीशा लगा हुआ है, कांच लगा हुआ है। अब फ्रेंड्स क्या होता है, ये इसका यूज कहाँ पे होता है, तो जो खूब ठंडे प्रदेश होते हैं यानी जहाँ पे खूब कोल्ड रीजन्स होते हैं, वहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स, वहाँ पे पौधे नॉर्मली नहीं उग सकते हैं। तो उनको उगाने के लिए क्या करते हैं, इस तरह से शीशा वाला एक घर बना दिया जाता है, यानी उसके चारों तरफ ऊपर ऊपर से और उसके सराउंडिंग से वहाँ पे ग्लास वाला एक घर बना दिया जाता है और उसके अंदर पौधों को लगाया जाता है। अब ऐसा क्यों किया जाता है फ्रेंड्स, जब सूर्य से जो भी मतलब रेज है वो शीशे पे पड़ती है तो फिर ये क्या करता है, ये उष्मा को यानी हीट को हीट को वो मतलब अपने अंदर ले लेता है, उसको ट्रैप कर लेता है। और फिर यहाँ पे जो है वो हीट बाहर नहीं जा पाती है और यहाँ का जो अंदर के, अंदर का इन्वायरमेंट है वो वार्म हो जाता है, यानी गर्म हो जाता है। और फिर वहाँ पे प्लांट जो है वो ईजिली ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब देखिए इसी तरह से हमारी पृथ्वी भी है। तो फ्रेंड्स उसी तरह से हमारी पृथ्वी भी है। अब जैसे हम यहाँ पे देखते हैं, ये हमारी अर्थ है। तो फ्रेंड्स इसके जो सरफेस पे जब भी मतलब सूर्य की किरणें आती हैं तो वो आके यहाँ पे ट्रैप हो जाती हैं और वो फ्रेंड्स बाहर नहीं जा पाती हैं। तो फ्रेंड्स जब वो कुछ तो जो है वो बाहर की ओर चली जाती हैं और कुछ जो है वो अंदर की तरफ तक आ जाती हैं और फिर ये किसी रीजन से बाहर नहीं जा पाती हैं और यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो वार्म होता चला जाता है, यानी गर्म होता चला जाता है। उसका तापमान, उसका टेम्परेचर टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होता चला जाता है। उसी को हम क्या नाम दे देते हैं? ग्रीन हाउस प्रभाव। अब देखिए, कुछ गैसें पृथ्वी से उष्मा को पृथ्वी के वायुमंडल के बाहर जाने से रोकती हैं। कुछ गैसें ऐसी होती हैं जो जब मतलब सूर्य से रोशनी आती है पृथ्वी पर, फिर वो बाहर उसको नहीं जाने देती हैं। वायुमंडल में विद्यमान इस प्रकार की गैसों में वृद्धि संसार के औसत तापमान को बढ़ा सकती है। इस प्रकार के प्रभाव को हम क्या बोलते हैं? ग्रीन हाउस प्रभाव। और कार्बन डाइऑक्साइड भी इसी प्रकार की एक गैस होती है। तो फ्रेंड्स, ग्रीन हाउस प्रभाव में हम क्या देख रहे हैं? सी ओ टू होता है, यहाँ पे एच टू ओ भी होता है और यहाँ पे और भी कई सारी गैसेस होती हैं। तो ये आप ध्यान रखना, अभी हम इसका कंपोजिशन क्वेश्चन में भी देख लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा ग्रीन हाउस प्रभाव है, इसकी वजह से क्या होता है? इसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग जो होती है, यानी वैश्विक उष्मीकरण जो होती है, इसकी उस स्थिति भी उत्पन्न होती है। अब ये क्या है? वायुमंडल में विद्यमान कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि से वायुमंडल में उष्मा की वृद्धि होती रहती है। मतलब जब ये लगातार होती रहेगी तो वो क्या होगा? वो ग्लोबल वार्मिंग का रूप ले लेता है। तो ये आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है ओजोन परत, यानी ओजोन लेयर। अब देखिए जो हमारा ओजोन होता है, नॉर्मली जो, जो हमारा ऑक्सीजन होता है वो द्विपरमाणुक यानी ओ टू के रूप में पाया जाता है, लेकिन ओजोन जो होता है ये थ्री टाइम्स ऑक्सीजन को मिलने के बाद बनता है। इसका फॉर्मूला क्या है? ओ थ्री, यानी ओ थ्री इसका सूत्र होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? ओजोन। अब देखिए ओजोन क्या होता है फ्रेंड्स, ये ओजोन जो होता है ये विषैला होता है और फ्रेंड्स यह सूर्य से आने वाली हानिकारक विकिरणों को अवशोषित कर लेती है। इस प्रकार यह उन हानिकारक विकिरणों को पृथ्वी की सतह पर पहुंचने से रोकती है। और ये देखिए ओजोन परत का ह्रास, जैसा कि हम सबको पता है, ओजोन लेयर जो है इसका ह्रास होता चला जा रहा है, इसका अवक्षय होता चला जा रहा है, इसमें डिप्लीशन हो रहा है। तो मनुष्यों के द्वारा बनाए गए विभिन्न प्रकार के यौगिक जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, सीएफसी, वायुमंडल में स्थिर अवस्था में उपस्थित हो जाते हैं। और फ्रेंड्स सीएफसी क्या है? क्लोरीन और फ्लोरीन युक्त एक कार्बनिक यौगिक है। ये बहुत अस्थायी होते हैं, ध्यान रखना, सीएफसी बहुत ही अस्थायी होते हैं तथा किसी जैव प्रक्रिया द्वारा भी विघटित नहीं होते हैं। तो आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले जो ओजोन लेयर है इसका पता कहाँ पे लगाया गया था? ओजोन परत का, मतलब ओजोन परत में छिद्र पाया जाता है, इसका पता सबसे पहले अंटार्कटिका के ऊपर लगाया गया था, यानी अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन परत में छिद्र पाया गया। देखिए इस तरह से सबसे पहले ये इतना छोटा सा था, फिर इतना बड़ा हो गया, फिर और इस तरह से ये इसका साइज बढ़ता जा रहा है, इसमें होल बढ़ता जा रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स, ओजोन परत के और भी अधिक क्षीण होने के कारण पृथ्वी पर जीवन पर पड़ने वाले प्रभाव के विषय में कल्पना करना भी कठिन है। तो ये सब तो ऐसे ही है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन बहुत अच्छे रखे गए हैं और यहाँ पे ये दोनों लैंग्वेज में रखे गए हैं, तो आप क्वेश्चन को खूब अच्छे से अटेम्प्ट करिए और मेरे उत्तर बताने के पहले ही आप इसको आंसर करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले पृथ्वी का वातावरण विकिरणों से गर्म होता है जो मुख्य रूप से होते हैं। मतलब जो हमारे पृथ्वी का वातावरण है, जो इन्वायरमेंट है, वो विकिरणों से गर्म होता है। इसके मुख्य रूप से इसमें क्या होते हैं? तो फ्रेंड्स, जो पृथ्वी का वातावरण है इसमें री रेडिएशन होता है, किसके द्वारा? लैंड के द्वारा और वाटर के द्वारा, यानी भूमि और पानी से पुनः विकिरणित जो होता है, इसके द्वारा पृथ्वी का वातावरण विकिरणों से गर्म होता है। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे है इफ, चलिए हिंदी में ही देखते हैं। यदि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल नहीं होता, देखिए फ्रेंड्स, इस, इस मतलब यदि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल नहीं होता तो पृथ्वी का तापमान होता, पृथ्वी का तापमान क्या होता? वृद्धि, यानी वो इंक्रीज होता, घटता चला जाता हो, हो मतलब घटता चला जाता यानी डिक्रीज होता, दिन में बढ़ता और रात में घटता। तो आप बताइए इसमें क्या होता? तो फ्रेंड्स हमने क्या पढ़ा था, जो हमारा वायुमंडल होता है वो टेम्परेचर को है। यदि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल नहीं होता तो पृथ्वी का तापमान होता, यहाँ पे पृथ्वी का तापमान क्या होता? तो फ्रेंड्स हमने क्या पढ़ा था, वायुमंडल जो होता है ये हमारे हमारे पृथ्वी पे जो टेम्परेचर है उसको कांस्टेंट रखता है। तो फ्रेंड्स अगर वायुमंडल नहीं होगा तो जब दिन में सूर्य निकलेगा तो टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ जाएगा, और फिर रात जब सूर्य छिप जाएगा, वो चला जाएगा, तो क्या होगा, वहाँ पे टेम्परेचर घट जाएगा पृथ्वी पे। तो फ्रेंड्स पृथ्वी का तापमान कैसा होगा, दिन में बढ़ जाएगा, रात में घट जाएगा, दिन में बढ़ जाएगा, रात में घट जाएगा, ऐसा होगा अगर वायुमंडल नहीं होगा। तो ये आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा, क्या होगा यदि पर्यावरण में मौजूद सभी ऑक्सीजन को ओजोन में परिवर्तित कर दिया जाए? यदि पर्यावरण में मौजूद सभी ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन क्या है? O2 है, तो फ्रेंड्स O2 में एक और वो मिला तो ये क्या बन जाएगा? O3। तो क्या होगा यदि ऑक्सीजन को ओजोन में परिवर्तित कर दिया जाए? तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, तो ये हानिकारक सूर्य विकिरणों को पृथ्वी तक पहुँचने और कई जीव जी, मतलब जीवन रूपों को नुकसान पहुँचाने में मदद करेगा। तो इसको आप ध्यान रखना। देखिए नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित कारकों में से एक प्रकृति में मिट्टी के निर्माण का कारण नहीं बनता है। तो फ्रेंड्स हमने पढ़ा था मिट्टी के निर्माण में, मैंने आपको बताया था सूर्य भी हेल्प करता है, पानी भी हेल्प करती है, हवा भी हेल्प करता है। यहाँ पे पॉलीथीन बैग मिट्टी को, मतलब मिट्टी का यानी सॉइल फॉर्मेशन में कोई भी हेल्प नहीं करता है। तो यहाँ पे हमारा पॉलीथीन बैग सही ऑप्शन हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा यहाँ पे वायुमंडल में पाई जाने वाली ऑक्सीजन के दो रूप होते हैं, यानी वायुमंडल में ऑक्सीजन किस किस रूप में पाया जाता है। तो फ्रेंड्स अभी हमने देखा था ऑक्सीजन या तो O2 के रूप में पाया जाता है, या तो यहाँ पे क्या है हमारा, या तो वो O2 के रूप में पाया जाता है या तो O3 के रूप में। तो O2 क्या हो गया, ऑक्सीजन हो गया, O3 क्या हो गया, ओजोन हो गया। तो ओजोन और ऑक्सीजन इसके रूप में ये पाया जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा जीवाणुओं द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया किसकी उपस्थिति में नहीं होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, जीवाणुओं द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया किसकी उपस्थिति में नहीं होती है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि जब भी नाइट्रोजन स्थिरीकरण यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है तो वहाँ पे ऑक्सीजन का कोई भी रोल नहीं होता है, वहाँ पे ऑक्सीजन जो है वहाँ पे कोई भूमिका उसकी नहीं होती, यहाँ पे ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स वर्षा का पैटर्न किस पे डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स वर्षा का पैटर्न क्या है, मतलब वर्षा किस रूप से होगा, कैसे होगा, ये डिपेंड करता है एक क्षेत्र में जल निकायों की संख्या कितनी है। तो ये आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट, जो इंग्लिश वाले हैं वो इंग्लिश में देख लेना, जो हिंदी वाले हैं वो हिंदी में देख लेना। तो देखिए मैंने सारा हिंदी में पढ़ाया इसलिए मैं हिंदी में ही करवा दे रही हूँ, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है हिंदी इंग्लिश में। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट हमारा दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक बड़ी मात्रा में उर्वरकों और कीटनाशकों के उपयोग के लिए सही नहीं है, नहीं है, ध्यान देना। मतलब यहाँ पे ये बोल रहा है अगर बड़ी से बड़ी मात्रा में, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हम उर्वरक का यूज करें और कीटनाशक का यूज करें तो उसके लिए क्या सही नहीं है। तो देखिए ये वातावरण के अनुकूल होते हैं, ये कुछ समय बाद खेतों को बंजर बना देते हैं, उपयोगी घटक पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं, मिट्टी की उर्वरता को नष्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स हमने कल वाली वीडियो में देखा था वहाँ पे उर्वरक के बारे में हमने पढ़ा था और कीटनाशक ये सब चीज़ के बारे में हमने पढ़ा था। तो फ्रेंड्स ये जो होते हैं उर्वरक और कीटनाशक, ये बात पर्यावरण के कभी भी अनुकूल नहीं हो सकते हैं, यानी ये कभी भी इको फ्रेंडली नहीं हो सकते हैं, इन्वायरमेंट के फ्रेंड्स ये कभी हो ही नहीं सकते। तो फ्रेंड्स ये पर्यावरण के अनुकूल है, ये ऑप्शन गलत है, यानी यही सही है क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है। तो देखिए अगर बड़ी से बड़ी मात्रा में उर्वरक और कीटनाशक का यूज होगा तो ये कुछ समय बाद खेतों को बंजर बना देंगे, प्रतिकूल प्रभाव भी डालते हैं और मिट्टी की उर्वरता को नष्ट भी कर देते हैं। तो इसको आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट हमारा हवा में मौजूद हवा में मौजूद नाइट्रोजन अणुओं को नाइट्रेट और नाइट्राइट में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? अब देखिए मिट्टी में मौजूद नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया की एक जैविक प्रक्रिया, मिट्टी में मौजूद कार्बन फिक्सिंग, कार्बन फिक्सिंग तो नहीं होगा, नाइट्रोजन यौगिकों का निर्माण करने वाली नहीं, खेत में अनाज की फसल के रूप में इस्तेमाल होने वाले पौधे, तो ये सब नहीं है फ्रेंड्स। जो नाइट्रो नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट करते हैं वो होते हैं मिट्टी में मौजूद नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, यानी नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया ही यहाँ पे यूज लिए जाते हैं, यूज किए जाते हैं। और ये हमारा बायोलॉजिकल प्रोसेस यानी जैविक प्रक्रिया होती है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से एक प्रकृति में चल रहे जल चक्र में शामिल कदम नहीं है। यानी यहाँ पे बोल रहा कि वाटर साइकिल में कौन सा स्टेप यहाँ पे नहीं होता है। तो देखिए वाष्पीकरण यानी इवेपोरेशन, इवेपोरेशन ये तो होता है, वाष्पोत्सर्जन, वर्षा, तो फ्रेंड्स ये सब क्या होती है यहाँ पे होता है। लेकिन फ्रेंड्स क्या आपने ऐसा कुछ पढ़ा है कि जल चक्र में यानी वाटर साइकिल में फोटोसिंथेसिस होता है? तो ऐसा तो हमने यहाँ पे नहीं पढ़ा था। तो फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण कहाँ पे होता है? वो होता हमारा कार, कार्बन साइकिल में। तो ये आप याद रखना, वो कार्बन साइकिल में होता है। लेकिन हमारे जो हमारा वाटर साइकिल है वहाँ पे ये तीनों स्टेप फॉलो होते हैं, इवापोरेशन, बाष्पोत्सर्जन, वर्षा। तो ये आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे जल प्रदूषण शब्द को कई तरह से परिभाषित किया जा सकता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही परिभाषा नहीं है? तो देखिए फ्रेंड जल निकायों में अवांछित पदार्थों के अतिरिक्त जल निकायों से वांछनीय पदार्थों को हटाना, जल निकायों के दबाव में परिवर्तन, जल निकायों के तापमान में परिवर्तन। तो फ्रेंड्स जब भी मतलब जो यहाँ पे वाटर पोल्यूशन होता है, यहाँ पे तापमान में भी परिवर्तन होता है, वांछनीय पदार्थों को भी हटाया जाता है, अवांछित पदार्थों का उसमें, एक सेकेंड इसको इंग्लिश में देखते हैं।
देखिए addition of undesirable substance to water, यानी जब कोई अनडिजायरेबल यानी अननेसेसरी चीज़ें वाटर बॉडी में मिल जाएंगी तो उसको हम क्या बोलते हैं, वाटर पोल्यूशन। तो ये तो सही है। Removal of desirable substance from water body, ये भी सही है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए प्रेशर की बात कर रहा है कि a change in pressure of water bodies, तो ये फ्रेंड्स ये नहीं होता है, ये वाटर पोल्यूशन नहीं होता है। तो इसको आप याद रखना, a change in pressure of water bodies, ये इसको हम वाटर पोल्यूशन नहीं बोलते हैं। तो यहाँ पे हमसे पूछा था कि वाटर पोल्यूशन को कौन डिफाइन नहीं करता है। अब देखिए यहाँ पे हमसे पूछ रहा है not a green house gas, green house gas कौन सा नहीं है। तो देखिए ग्रीन हाउस गैस में क्या होता है, मीथेन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे अमोनिया नहीं होता है। तो ये आप डायरेक्टली इसको याद रखना। यहाँ पे एच टू ओ वेपर भी होते हैं यानी जल वाष्प, तो इसको आप याद रखना। यहाँ पे एच टू ओ वेपर भी होते हैं, methane, C O two, C O ये सब होते हैं, लेकिन अमोनिया नहीं होता है। तो देखिए friends, which step is not involve in carbon cycle, यानी कार्बन चक्र में कौन सा चरण शामिल नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन, श्वसन, जीवाश्म ईंधन का जलना। तो अभी देखिए यहाँ पे इसमें बोल रहा है कौन सा चरण शामिल नहीं है। तो फ्रेंड्स वाष्पोत्सर्जन तो हम जल चक्र में पढ़ते हैं, कहाँ पढ़ते हैं, जल चक्र में। तो वो जो है फ्रेंड्स कार्बन साइकिल में शामिल नहीं है। यहाँ पे शामिल है प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन और बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल। तो ये सब यहाँ पे है, लेकिन उसमें वाष्पोत्सर्जन नहीं है, क्योंकि वाष्पोत्सर्जन तो हमने जल चक्र में पढ़ा था। अब देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए इस ये जो अभी हाल ही में एनवीएस का एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था क्वेश्चन, हो ओजोन होल मीन्स क्या होता है। तो देखिए friends, a large size hole in ozone layer, thinning of ozone layer, small hole scattered in ozone layer, thickening of ozone layer. तो देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन एग्जामिनर बनाते हैं। तो इसी तरह से क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं सभी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, सभी एग्जाम ओरिएंटेड है। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, बस पढ़ते जाना है, अच्छे से सब कुछ करते जाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ओजोन होल्स क्या होते हैं, लार्ज साइज होल होते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है फ्रेंड्स। जो ओजोन होल होता है वो thickening, thinning of ozone layer यानी ओजोन लेयर का पतला होना ही हमारा ओजोन होल होता है। तो इसको आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा ओजोन लेयर जो है फ्रेंड्स, ओजोन परत का क्षरण हो रहा है क्योंकि, मतलब क्यों, जो ओजोन डिप्लीशन है ये क्यों हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑटोमोबाइल का अत्यधिक उपयोग, औद्योगिक इकाइयों का अत्यधिक गठन, अत्यधिक वनों की कटाई। नहीं, हमने क्या पढ़ा था, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो देखिए फ्रेंड्स, फ्लोरीन और क्लोरीन दोनों युक्त मानव निर्मित यौगिकों का अत्यधिक उपयोग से ओजोन डिप्लीशन हो रहा है। हमने क्या पढ़ा था, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा कौन सी पर्यावरण की हाल ही में उत्पन्न हुई समस्या है? ओजोन परत की कमी, ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्लोबल वार्मिंग। तो ये सभी फ्रेंड्स पर्यावरण की समस्या है, तो इसमें हमारा सभी हो जाएगा उपरोक्त सभी। देखिए नेक्स्ट हमारा, जब हम सांस लेते हैं, जब हम हवा में सांस लेते हैं तो नाइट्रोजन तो ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन भी अंदर चली जाती है। यह नाइट्रोजन का भाग्य क्या है? भाग्य क्या है यानी फेट क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे हम उसको बोलते हैं उत्पाद क्या है। तो देखिए जब ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन अंदर चली जाती है तो यहाँ पे क्या होता है, यह कोशिकाओं में ऑक्सीजन के साथ चला जाता है। सांस छोड़े के दौरान यह CO2 के साथ बाहर आता है। यह केवल नाक कोशिकाओं द्वारा अवशोषित होता है। कोशिकाओं में नाइट्रोजन एकाग्रता पहले से ही अधिक है, इसलिए यह बिल्कुल अवशोषित नहीं होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, सांस छोड़ने के दौरान यह CO2 के साथ बाहर आ जाता है, ये एब्जॉर्ब नहीं होता है। तो इसको आप याद रखना, जब हम सांस को अंदर लेते हैं फिर जब छोड़ते हैं तो N2 जो है उसके साथ ही बाहर आ जाता है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है शीर्ष मृदा, यानी जिसको हम क्या बोलते हैं, ऊपरी मृदा, जिसको हम पढ़े थे। ऊपरी मृदा में क्या शामिल है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे केवल ह्यूमस जीवित जीव, केवल ह्यूमस मिट्टी के कारण, ह्यूमस जीवित जीव पौधे, ह्यूमस जीवित जीव मिट्टी के कारण। तो फ्रेंड्स यहाँ पे प्लांट्स नहीं होते हैं, यहाँ पे केवल ह्यूमस दिया है लेकिन उसमें जीवित जीव भी होते हैं, तो ये हमारा ये राइट ऑप्शन हो जाएगा, ह्यूमस जीवित जीव और मिट्टी के कण। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है, पूछ रहे हैं कि वातावरण में, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या हमारा, सही क्रमों का चयन कीजिए, यानी जो हमारा यहाँ पे सही क्रम दिया है उसको हमको यहाँ पे चूज करना है। अब देखिए ये हमको देखने के बाद पता चल रहा है कि ये कार्बन साइकिल से रिलेटेड है कुछ, क्योंकि वातावरण में CO2 है, वातावरण में CO2 है। तो देखिए यही हम सबसे पहले तो यही होगा ना कि मतलब वातावरण में CO2 होगा, अब जो भी होगा यहीं से कुछ होने वाला है। तो पानी में अकार्बनिक कार्बोनेट ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो देखिए वातावरण में CO2 है फर्स्ट स्टेप, ये तो सही है। अब यहाँ पे डीकम्पोजर आएंगे या फिर पौधों में जैविक कार्बन होगा इसके द्वारा। तो फ्रेंड डीकम्पोजर ऐसे डायरेक्टली कैसे आ सकते हैं? डीकम्पोजर तो एकदम लास्ट स्टेप होता है, वहाँ पे सबसे पहले वातावरण में CO2 होगा, जैविक कार्बन जो है वो पौधों द्वारा यूज होगा, जंतुओं में जैविक कार्बन जाएगा, फिर मिट्टी में अकार्बनिक कार्बन होगा, वहाँ पे डीकम्पोजर उसको, जैसे मान लीजिए पौधे या जंतुओं में से कोई डेड हो गया तो वहाँ पे डीकम्पोजर वहाँ से मतलब उसका उसको डीऑक्सीफाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे पहले ही डीकम्पोजर बीच में कहाँ से आ जाएंगे, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वातावरण में सबसे पहले CO2 होती है, उसके बाद प्लांट इसको यूज करते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा, फिर फ्रेंड्स जो एनिमल होते हैं वो पौधों पे डिपेंड होते हैं, और फिर वहाँ से मिट्टी में अकार्बनिक कार्बन मिल जाते हैं जो भी एक्सक्रीट होते हैं या फिर जंतुओं के मरने या जंतुओं या पौधों के मरने के बाद या सड़ने गलने के बाद।
देखिए नेक्स्ट है हमारा, मृदा में खनिज का प्रमुख स्रोत क्या होता है? मृदा में खनिज का प्रमुख स्रोत क्या होता है? तो फ्रेंड्स मूल चट्टान जिससे मिट्टी बनती है, पौधे, जानवर, बैक्टीरिया। तो मृदा में खनिज का जो प्रमुख स्रोत होता है वो होता है मूल चट्टान जिससे मिट्टी बनती है। मूल चट्टान होता है वो जिससे मिट्टी बनती है, वो हमारे मृदा में खनिज का प्रमुख स्रोत होता है। देखिए अर्थ सरफेस कवर्ड बाय, जल से ढकी हुई पृथ्वी की कुल सतह है। तो फ्रेंड्स ये कितनी है? ये है सेवेंटी फाइव परसेंट। देखिए biotic component of biosphere is not constituted by, जीवमंडल के जैविक घटक किसके द्वारा गठित नहीं होते? नहीं। तो देखिए निर्माता, उपभोक्ता, डिकम्पोजर, हवा। तो देखिए जैविक घटक पूछा है, जैविक क्या है? जैविक घटक। लेकिन फ्रेंड्स हमारे जो हवा, जल, पानी, ये सब, सॉरी पानी और जल तो एक ही है। तो फ्रेंड्स हवा, पानी या फिर जल और टेम्परेचर जो ये सब होते हैं, ये हमारे क्या होते हैं? अजैविक होते हैं। लेकिन हमसे यहाँ पे क्या बोला है कि जैविक नहीं है यानी अजैविक है, तो क्या हो जाएगा हमारा? हवा हो जाएगा। हवा, ताप, जल, ये सब क्या है? अजैविक घटक हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमारा वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड सामग्री में वृद्धि का कारण नहीं होगा, क्या नहीं होगा? तो देखिए पर्यावरण द्वारा अधिक गर्मी बरकरार रखी जाएगी तो कार्बन डाइऑक्साइड मतलब वृद्धि होगी, तो ये इसका कारण होगा। पौधों में प्रकाश संश्लेषण में भी वृद्धि होगा, ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ेगी अगर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी वातावरण में। लेकिन फ्रेंड्स मरुस्थलीय पौधों की बहुतायत मतलब उसमें वृद्धि होगी, ये कैसे हो सकता है? ये नहीं होगा। डेजर्ट पौधों की मतलब डेजर्टी जो डेजर्ट प्लांट है वो बहुतायत क्या हो जाएगा? एबंडेंस, यानी उनकी अधिक से अधिक मात्रा होगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो यही हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा है? नहीं। तो देखिए ये एकदम क्वेश्चन जो है वो एग्जाम ओरिएंटेड है यहाँ पे, तो इसको आप ध्यान रखना क्योंकि सारे क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं। तो देखिए मुख्य रूप से ऑक्सीजन को वायुमंडल में लौटाया जाता है किस तरह से? जीवाश्म ईंधन को जला के, श्वसन करके, फोटोसिंथेसिस करके, कवक करके। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है? ऑक्सीजन को वायुमंडल में किस तरह से लौटाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये लौटाया जाता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा। देखिए नेक्स्ट हमारा ठंडे मौसम के दौरान कम दृश्यता का कारण क्या है? कम दृश्यता यानी लो विजिबिलिटी। अच्छा मतलब जैसे आप देखते होंगे ठंडी के मौसम में क्या होता है, मतलब कुछ कोहरा कोहरा सा दिखता है, यानी क्लियर नहीं दिखता है ठंडे मौसम में। तो वही बोल रहा है लो विजिबिलिटी यानी कम दृश्यता का क्या कारण है? जीवाश्म ईंधन का गठन, हवा में निलंबित कार्बन कणों या हाइड्रोकार्बन का खोलना, पर्याप्त बिजली आपूर्ति की कमी, इनमें से कोई नहीं, ये तो नहीं। पर्याप्त बिजली की कमी से क्या लेना देना, यहाँ पे है फ्रेंड्स हवा में निलंबित कणों या हाइड्रोकार्बन को खोलना, यही इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो इसको आप देख सकते हैं, याद कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट हमारा बंजर चट्टानों पर लाइकेन की वृद्धि के बाद वृद्धि होती है। किसकी? तो हमने पढ़ा था, सबसे पहले हमारा कोई सा रॉक होगा, उस पर क्या उगेगा? उस पर लाइकेन उगेगा। फिर लाइकेन इस एक केमिकल सिक्रीट करेंगे, उस केमिकल के बाद ये जो चट्टान है वो क्या हो जाएगा? वो छोटे छोटे पार्टिकल में टूट जाएगा। और फिर अब इस पे क्या होगा, यहाँ पे लाइकेन सॉरी मॉस जो होते हैं, मॉसेज जो होते हैं, ब्रायोफाइट होते हैं, वो यहाँ पे ग्रो कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स बंजर चट्टानों पर लाइकेन की वृद्धि के बाद वृद्धि होती है किसकी? यहाँ पे मॉस की, यानी जिसको हम क्या बोलते हैं, काई, यानी काई बोलते हैं या फिर मॉस। देखिए नेक्स्ट हमारा जलीय वातावरण में चिन्हित तापमान परिवर्तन प्रभावित कर सकते हैं। किस चीज़ को प्रभावित कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स जानवरों का प्रजनन, जलीय पौधों की अधिक वृद्धि, जानवरों में पाचन, पोषक तत्वों की उपलब्धता, इससे कुछ लेना देना नहीं है, पोषक तत्व हमको मिट्टी से मिलते हैं। जानवरों में पाचन ये भी नहीं है, जलीय पौधों की अधिक वृद्धि ऐसा कुछ भी नहीं है, जानवरों का जो प्रजनन होगा, जो ब्रीडिंग होती है, उसको ये प्रभावित करते हैं, ये आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट हमारा यहाँ पे मृदा अपरदन को रोका जा सकता है किसके द्वारा? तो फ्रेंड्स हमने आपको एक फिगर भी दिखाया था एनसीईआरटी का, वहां पे मृदा अपरदन को किसके द्वारा रोका जा सकता है? वनों की कटाई के द्वारा। अगर आप वन को काट दोगे तो मिट्टी रुकेगी? हमने क्या पढ़ा था, जो पेड़ होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, उनका जो जड़ होता है वो मिट्टी को रोकने का काम करते हैं। पौधे जो होते हैं वो मिट्टी को पकड़ के रखते हैं, उसको बॉन्ड करके रखते हैं, उसको रोक के रखते हैं। तो वनों की कटाई हो जाएगी तो मृदा अपरदन रुकेगा ही नहीं। उर्वरक का अत्यधिक उपयोग करेंगे तो भी नहीं। जंगलों को बढ़ाना, देखिए जंगलों को बढ़ाना यानी अधिक से अधिक पेड़ लगाना, इसके द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। तो ये आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट हमारा क्या होता है जब बारिश वनस्पति आवरण के बिना मिट्टी पर गिरती है? चलिए क्वेश्चन में ऐसे ही इंग्लिश में देख लेते हैं। What happen when rain falls on soil without vegetational cover, यानी कोई एरिया है वहाँ पे कोई भी फॉरेस्ट वगैरह नहीं है, केवल मिट्टी है, और अभी यहाँ पे पानी आ रहा, पानी आ रहा, तो क्या होगा, ये मिट्टी जो है ये बह जाएगी यहाँ पे। तो क्या होगा, rain water cause loss of surface soil, यानी ये जो रेन वाटर ये लॉस ऑफ सरफेस सॉइल है, यहाँ पे जो मिट्टी है उसको बहा कर दूर ले जाएगी, यहाँ पे मिट्टी का लॉस हो जाएगा। तो ये आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा last question, oxygen is harmful for, oxygen किसके लिए हार्मफुल होता है? तो हमने क्या पढ़ा था, नाइट्रोजन फिक्सिंग जो बैक्टीरिया होते हैं वो कभी भी ऑक्सीजन के उपस्थिति में नाइट्रोजन फिक्स नहीं करते हैं। तो यही है, जो ऑक्सीजन है वो हार्मफुल है किसके लिए, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप सक्सेस एक्टिव माइंड को ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम पे, वहाँ से आपको टेली पीडीएफ मिल जाएगा, मैं वहाँ पे डाल दिया करूँगी। और मैंने बहुत सारे पीडीएफ डाल भी रखे हैं जितना मैंने पीछे कवर कराया है। तो देखिए फ्रेंड्स, वहाँ आप ये जो नीचे कुछ क्वेश्चन भी दिए रहते हैं मैंने, जैसे आप सोचेंगे फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं आता है, नहीं आता कोई बात नहीं, लेकिन देखिए यहाँ से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर by chance statement wise question पूछे जाते हैं और वो पूछे जाएंगे, क्योंकि अब एग्जामिनर जो है वो एक क्वेश्चन में तीन तीन चार चार स्टेटमेंट देते हैं, उसके बाद वो ए बी ओनली A B three all ऐसे करके ऑप्शन बनाएँगे अलग से। तो वहाँ पे हम बहुत कंफ्यूज होते हैं, वहाँ पे हमको एकदम कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे जैसे आप देखेंगे outer crust of earth is called, outer मतलब क्रस्ट जो है पृथ्वी का उसको हम क्या बोलते हैं, life supporting zone of earth where the atmosphere, hydrosphere and lithosphere interact and make life possible, उसको हम क्या बोलते हैं। तो इस तरह से हमको यहाँ पे इसको भी पढ़ लेना वहाँ से। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से ये सारा क्वेश्चन है। और देखिए कल का एक क्वेश्चन था यहाँ पे जो मैंने बताया था, यहाँ पे ये मैन्योर वाला था, what correct statement about manure. तो देखिए manure content large quantity of organic matter and small quantity of nutrient, ये भी सही है। It increase the water holding capacity of sandy soil, sandy soil, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स अगर यहाँ ये क्ले लिख दिया है, लेकिन अगर यहाँ पे रेतीली मिट्टी होती तो ये सही होता, लेकिन ये ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ पे क्ले सॉइल लिख दिया गया है। तो इसको आप ध्यान देना, यहाँ पे वन एंड टू ओनली सही है। देखिए यहाँ पे ये चिकनी मिट्टी लिख दिया है, लेकिन यहाँ पे चिकनी मिट्टी नहीं होगा, रेतीली मिट्टी होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, वन एंड टू सही हो जाएगा, ये आप ध्यान रखना। मैंने इसको क्लियर कर दिया है। तो फ्रेंड्स चलिए अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.